नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से प्रभात की नौबत सीरीज़ में। और आज हम यहाँ पर देखेंगे कि उत्तराखंड खनिज से संबंधित जो प्रश्न आपका रिवीजन वगैरह के लिए आपका जो जरूरी होंगे उन पर डिस्कस करेंगे। आ, उससे पहले आज की वीडियो में आपके लिए एक प्रश्न मिलता है। आपको एक शब्द आपने ज़रूर सुना होगा, पराज। पराज शब्द का अर्थ आपने ढूंढना है। खासतौर पर गढ़वाल क्षेत्र में इस पराज शब्द का प्रयोग किया जाता है। आपने अक्सर संगीत, गीत संगीत में इसका जिक्र जरूर पढ़ा होगा, ठीक है। चलिए, तो कोशिश करना, ढूंढना, डिस्कस करना अगल बगल अपने आसपास, और ज़रूर कमेंट करना भाई, ठीक है। चलेंगे, जो पिछले पेपर का क्वेश्चन था उसको फिर लास्ट में डिस्कस करेंगे। फिलहाल यहाँ पर खनिज की बात करते हैं। पहला प्रश्न है कि उत्तराखंड में खनिज संसाधन नहीं पाए जाते हैं। देखो, उत्तराखंड में जो आपका बृहद हिमालयी क्षेत्र है, आपका ऑप्शन नंबर सेकंड, यहाँ पर कोई भी खनिज वगैरह नॉर्मली नहीं मिलता है। शिवालिक श्रेणी है तो यहाँ पर आपका ये खनिज के लिए महत्वपूर्ण मिल जाता है। खनिज के साथ साथ हमने जीवाश्म वगैरह की उपस्थिति भी देखी तो वो भी आपका शिवालिक श्रेणी में मिल जाता है, ठीक है। लघु हिमालय शैलों में भी कुछ हद तक आपका खनिज वगैरह मिल जाते हैं। दून घाटी या नदी घाटियों में तो आपका लगातार ये चीज़ें मिलती रहती है, ठीक है। लेकिन अक्सर जो इसकी अनुपस्थिति मिलती है वो आपका बृहद या महाहिमालयी क्षेत्र में आपको मिल जाती है। सेकंड है कि उत्तराखंड के किस स्थान पर सर्वोत्तम किस्म के चूना पत्थर का पर्याप्त भंडार है। देखो, सर्वोत्तम किस्म दो जगह पर यहाँ पर परीक्षा वाणी में दो चीज़ें हैं। एक जगह दिया हुआ सर्वोत्तम किस्म का चूना पत्थर और साथ साथ में अगर डोलोमाइट, ठीक है, अगर चूना पत्थर और साथ साथ में डोलोमाइट आ जाए तो ये दोनों सर्वोत्तम किस्म के आपका चमोली, पीपल कोटी और रुद्रप्रयाग क्षेत्र में भी मिल जाते हैं। लेकिन अक्सर हम अगर केवल चूना पत्थर की बात करेंगे तो देहरादून काशी के निकट मंदराम क्षेत्र और आपका बारकोट क्षेत्र, ये भी आपका देहरादून में बारकोट, ये भी अक्सर आप लोगों ने पढ़ा होगा। तो मुख्य रूप से यहाँ पर इसके भंडार आपका मिल जाते हैं। तो ऑप्शन फर्स्ट, हाँ, अगर ध्यान रखना कि सर्वोत्तम प्रकार का चूना पत्थर और साथ साथ में डोलोमाइट अगर आपके पास आ जाए तो चमोली जनपद में। थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखना कि हम अगर चूना पत्थर की बात करते हैं तो राज्य में जितने भी खनिज आपके पास मिलते हैं उन सभी में जो सबसे बड़ा योगदान आपका मिलता है ना, जो सबसे ज़्यादा भंडार मिलते हैं, सबसे ज़्यादा जो उत्पादन होता है राज्य में, वो चूना पत्थर का होता है। थोड़ा सा भूगोल की तरफ जाते हैं तो हम देखते हैं कि भाई चूना पत्थर से ही परिवर्तित होकर आपके पास संगमरमर आता है। और क्योंकि चूना पत्थर सबसे ज़्यादा आपका देहरादून और टिहरी में मिलता है, तो इसीलिए संगमरमर के भी सबसे ज़्यादा जो आपका भंडार मिलते हैं वो आपका देहरादून और टिहरी जनपद में मुख्य रूप से आपके पास मिलते हैं। दूसरा, चूना पत्थर का सर्वाधिक जो प्रयोग होता है ये आपके पास मिल जाता है किसमें, सीमेंट उद्योग में। और इसलिए ये भी आपको ध्यान रखना है कि सर्वाधिक सीमेंट उद्योग की जब बात आती है तो वो भी आपका देहरादून जनपद के अंतर्गत मिल जाते हैं। तीसरा है कि निम्न में से किस जिले में क्रीम रंग का भारी व सख्त चूना पत्थर का भंडार उपलब्ध है। तो ये आपके पास ऑप्शन नंबर फर्स्ट मिल जाएगा। आपने पढ़ा होगा कि जो मसूरी क्षेत्र है आपका, वहाँ पर क्रीमी रंग का भारी व सख्त चूना पत्थर वगैरह आपके पास मिल जाएगा, ठीक है। चलेंगे, ठीक है, नेक्स्ट अगला चलते हैं। तीसरा चौथा प्रश्न है कि अलकनंदा तथा विरही घाटी में कौन सा खनिज पाया जाता है। देखो अलकनंदा और विरही घाटी दोनों आपका चमोली में मिल जाते हैं, जहाँ पर आपका संगमरमर आपको मिल जाता है। ठीक है, मुख्य रूप से संगमरमर आपका विरही गंगा और अलकनंदा में मिल जाएगा। नेक्स्ट अगला चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका फिफ्थ है कि संगमरमर की प्रचुर मात्रा में भंडार। तो ज़्यादा कुछ नहीं, बस फैक्ट फैक्ट यहाँ पर है। ये मुख्य रूप से भंडार आपका मसूरी क्षेत्र में मिल जाएंगे, झिरोली आपका अभी आगे देखेंगे। हाँ, थोड़ा रंजगेवा की यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो रंजगेवा आपका टिहरी जनपद में है और ये फास्फोराइट के लिए आपका प्रसिद्ध मिल जाता है। ठीक है, किसके लिए? फास्फोराइट, फास्फोराइट नामक खनिज के लिए आपका प्रसिद्ध मिल जाएगा। नेक्स्ट अगला चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका सिक्स आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भारत का मैग्नेसाइट भंडार का प्रमुख क्षेत्र है। देखो मुख्य रूप से अगर हम बात करेंगे मैग्नेसाइट की तो अल्मोड़ा का झिरोली, साथ साथ में पिथौरागढ़ का चंडाक, दो क्षेत्र तो हैं ही हैं, साथ साथ में हमारे पास ऑप्शन में चमोली भी है जो आपका पिंडर घाटी मुख्य रूप से यहाँ पर मिल जाती है। ठीक है, तो कुल मिलाकर यहाँ पर देखें तो सभी के सभी विकल्प यहाँ पर आपका इसका आंसर हो जाता है। मैग्नेसाइट में आपका अल्मोड़ा, पिथौरागढ़, बागेश्वर और आपका चमोली मुख्य रूप से ये इसके प्रमुख उत्पादक जनपद आपके पास मिल जाते हैं। ठीक है, थोड़ा सा ध्यान रखना, आगे भी अगर हम वैसे देखेंगे इन चीज़ों को कि अगर झिरोली और चंडाक एक साथ आता है तो ये आपका मैग्नेसाइट के लिए, लेकिन अगर अल्मोड़ा का झिरोली और थैलीपाटन यानी पिथौरागढ़ का, सॉरी इसका बागेश्वर का थैलीपाटन आता है तो तब वो आपका तांबा के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र मिल जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अगला सेवन्थ है कि सौंदर्य प्रसाधन प्रसाधन कोमा टेलकम पाउडर आदि बनाने के लिए, तो यहाँ पर आपका टॉल्क आपके पास ऑप्शन नंबर फर्स्ट आ जाएगा, जिसको कि यहाँ पर क्या है आपका सोप स्टोन भी कहा गया है, साबुन का जो पत्थर वगैरह इस तरीके से यहाँ पर आप इसको कह सकते हो, तो ये आपके पास मिल जाएगा। ये आपका पेंट्स वगैरह, साबुन वगैरह बनाने के लिए, कीटनाशक प्रयोग वगैरह बनाने के लिए भी आपका प्रयोग में लाया जाता है। ठीक है, चलेंगे नेक्स्ट अगला है एट्थ वाला कि देहरादून के समीप, देहरादून के मसूरी क्षेत्र में स्थित महगांव व कियारकुली किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है। तो महगांव कियारकुली आपके पास खड़िया के लिए मिल जाएगा। ठीक है, खड़िया को ही आपका यहाँ पर क्या है चौक भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये आपका मुख्य रूप से मिल जाएगा। इसके अलावा भी अगर हम बात करेंगे तो टिहरी जनपद के जो आपका खड़िया वगैरह के लिए आपके पास मिल जाते हैं जो क्षेत्र टिहरी नदी के रंगार गांव, रंगार गांव और रीरा गांव, ये भी आपका मुख्य रूप से यहाँ पर खड़िया के लिए मिल जाते हैं। ठीक है, दूसरा अगर हम बात करेंगे तो लक्ष्मण झूला वाला स्थान मिल जाता है। ठीक है, ये आपका सहजधारा वाला कुछ क्षेत्र मिल जाता है जहाँ पर खड़िया वगैरह आपको देखने को मिलता है। ठीक है, चलेंगे नेक्स्ट अगला नाइन्थ आपके पास आता है कि किस नदी की बालू में सोना नहीं पाया जाता है। थोड़ा बहुत यहाँ पर आपने देखा होगा कि सोने के कुछ जो साक्ष्य वगैरह मिलते हैं तो नदी की रेतों में आपका आ, कुछ हद तक कहीं पर आपका इसके साक्ष्य वगैरह मिल जाते हैं। आ, तो यमुना के अतिरिक्त हम देखते हैं पिंडर हो जाएगा, शारदा, रामगंगा हो जाता है। ठीक है, यहाँ पर आपका अलकनंदा में भी कुछ हद तक यहाँ पर क्या है आपका सोने के जो कण वगैरह हैं वो मौजूद पाए गए हैं।
अगला आपके पास आता है टेंथ की निम्नलिखित में से सर्वाधिक सेलखड़ी उत्पादन की बात करता है तो सर्वाधिक सर्वाधिक सेलखड़ी उत्पादन आपका मिल जाएगा कहाँ पर? पौड़ी में, ठीक है। पौड़ी गढ़वाल वैसे तो आपका ये देहरादून, नैनीताल, टिहरी में भी आपके पास मिल जाएगा, लेकिन मुख्य रूप से अगर हम सर्वाधिक भाग की इसकी बात, उत्पादन की बात करेंगे तो सेलखड़ी आपका पौड़ी में मुख्य रूप से मिल जाएगा। अगला इलेवंथ आपके पास मिलता है उथी उखीमठ व कंघेरा, कंघेरा नहीं ये कांधेरा क्षेत्र में से कुछ मिल जाता है आपका पौड़ी क्षेत्र। तो यहाँ पर बात की गई कि यहाँ पर क्या मिलता है, तो ये आपका एवेस्टास वगैरह ऑप्शन नंबर फोर्थ मिल जाएगा। उखीमठ कांधेरा हो गया, कांधेरा आपका कहाँ पर है? पौड़ी में, ठीक है। इसके अलावा अल्मोड़ा वगैरह में भी कहीं पर मिल जाता है और तापरोधी वस्तुओं को बनाने के लिए इसका क्या है आपका यहाँ पर प्रयोग मिल जाता है, ठीक है। डोलोमाइट की बात करेंगे तो डोलोमाइट आपका फिर से वही देहरादून, टिहरी, पिथौरागढ़ आपके पास मिल जाएगा, ठीक है। ग्रेफाइट अभी आगे देखेंगे, ये आपका पेंसिल वगैरह या स्नेहक वगैरह का काम करता है। चलेंगे अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर आपका अगला ट्वेल्व वाला आता है कि स्नेहक के रूप में, तो अभी मैंने आपको बता दिया ना, इसके स्नेहक के रूप में भी आपके पास यहाँ पर कौन सा मिल जाएगा, आपका ग्रेफाइट मिल जाता है, ठीक है भाई, ये ग्रेफाइट होगा, ग्रेफाइट वगैरह हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट में। चलिए अगला क्वेश्चन आपका थर्टीन मिलता है कि देहरादून के धपीला व कियारकुली क्षेत्र में कौन सा खनिज पाया जाता है। तो धपीला कियारकुली क्षेत्र जो है आपका जिप्सम के लिए, देखो जिप्सम भी बहुत आ, मतलब अधिक मात्रा में आपका राज्य में हम कह सकते हैं कि पौड़ी में खरारी पट्टी हमारे पास आता है, ठीक है, पौड़ी की खरारी पट्टी, थोड़ा सा ध्यान रखना, अगर खरार खराड़ी जलप्रपात आए तो उत्तरकाशी में, खरारी पट्टी खनिज वगैरह के लिए पूछा जाए तो आपका पौड़ी में जिप्सम के लिए मिल जाएगा। यहीं पर आप लोगों ने लक्ष्मण झूला वगैरह एक क्षेत्र आता है मधुधानी, ये भी पौड़ी में है मधुधानी, ये भी आपका इसके लिए यानी जिप्सम के लिए आपका प्रसिद्ध मिल जाती है। इसके अलावा तो अगर हम बात करेंगे तो नैनीताल का क्षेत्र भी इसमें, खुरपाताल वगैरह का क्षेत्र भी आपका इसमें मिल जाता है, ठीक है। नेक्स्ट अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर आपका फोर्टीन आता है कि मझरा नीट गांव व सोत नाला किस जिले में स्थित हैं। देखो ये आपका मुख्य रूप से देहरादून जनपद के अंतर्गत ऋषिकेश क्षेत्र में ये आपका मिल जाते हैं। और मुख्य रूप से अगर हम मझरा नीट गांव और सोत नाला की बात करेंगे तो ये यहाँ पर आपका किसके लिए, ये खड़िया पेटी के लिए आपका प्रसिद्ध मिल जाते हैं, खड़िया उत्पादन के लिए प्रमुख स्थल मिल जाते हैं भाई, ठीक है। अगला चलते हैं आपका क्वेश्चन नंबर आपका फिफ्टीन है कि चाक के चाक प्रयोग में लाया जाता है, जो चाक है वो आपका किस चीज़ के लिए प्रयोग में लाया जाता है, तो यहाँ पर हम देखेंगे तो उर्वरक के लिए आपका पोर्टलैंड सीमेंट, सीमेंट वगैरह के लिए प्रयोग के लिए और प्लास्टर ऑफ पेरिस के लिए, तो उपयुक्त सभी के लिए यहाँ पर ही आपको प्रयोग में मिलता है। नेक्स्ट चलते हैं अगला आपका सिक्सटीन वाला है कि निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है, जो सही सुमेलित नहीं है वो आपने यहाँ पर बताना था। तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे तो फास्फोराइट रजगेवा देहरादून हम देख चुके हैं, गंधक रूप गंगा घाटी। गंधक की बात करेंगे तो गंधक की खोज राज्य में, गंधक को माक्षिक वगैरह भी कहीं पर ऐसा कुछ मिल जाता है, लेकिन मक्षिका वगैरह कहीं पर पायराइट्स भी मिलता है, ठीक है। तो गंधक की अगर हम बात करेंगे तो गंधक 1957 में ये हमने आपका रूपगंगा घाटी के सुतोल या सुतोला गांव वगैरह कोई मिल जाता है, वहाँ पर इसकी खोज देखी है। और इससे दो क्वेश्चन आते हैं, अगर जलप्रपात आ जाए तो किस जलप्रपात में इस तरीके से, तो सहस्त्रताल जल सहस्त्रधारा जो जलप्रपात आता है वहाँ पर ही आपको मिल जाएगा। और अगर कुंड पूछा जाए तो उत्तरकाशी का गंगानी कुंड मिलता है, जहाँ पर आपको क्या मिल जाता है, गंधक की मात्रा मिल जाती है। माक्षिका या इसी को पाइराइट, देखो गरीबों का सोना तो नहीं, लेकिन हाँ इसको मूर्खों का सोना या झूठा सोना वगैरह इसको कहा जाता है। इसका रंग जो है पीला, सोने की तरह आपका इसका कलर होता है, इसलिए इसको यहाँ पर कहा जाता है। एवेस्टास आपका तापरोधी वस्तु वगैरह के बनाने का ये प्रयोग आता है। सेवनटीन आ जाएगा कि गंधक की सर्वप्रथम खोज, तो ये भी हम आपका देख चुके हैं भाई कि गंधक की सबसे पहली खोज आपका चमोली में हुई थी, है ना, उन्नीस सौ सत्तावन में, अभी पिछले क्वेश्चन में हम देख चुके हैं। अगला है कौन सा युग्म सही सुमेलित, जो सही सुमेलित है वो आपने बताना था, ठीक है। तो ध्यान से देखेंगे, बेराइट्स की अगर हम बात करेंगे तो बेराइट्स आपको मिल जाएगा कहाँ पर, आपका देहरादून में। टिन की बात करेंगे तो टिन चमोली, और चांदी के कुछ साक्ष्य आपके पास मिल जाते हैं कहाँ पर, अल्मोड़ा में। इस पाथर और पाटाल पटाल वगैरह की बात करेंगे तो ये भी आपका अल्मोड़ा में मिल जाता है। और ऐसे ही अगर हम यूनिक की बात करेंगे तो यूरेनियम, यूरेनियम के भी कुछ साक्ष्य आपके पास मिल जाते हैं, जो कि कहाँ पर मिलते हैं, आपका टिहरी जनपद में मिल जाएंगे। नेक्स्ट अगला है भाई आपका क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि नैनीताल के काला ढूंगी और रामगढ़ में किस प्रकार का लोहा पाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका मैग्नेटाइट, हेमेटाइट दोनों प्रकार का लोहा आपको देखने को मिल जाता है। काला ढूंगी हो जाएगा आपका और रामगढ़ क्षेत्र में। लोहे की अगर हम बात करेंगे तो गढ़वाल के चांदपुरगढ़ पट्टी वगैरह में भी कहीं पर ही आपका मिल जाएगा, ठीक है। दूधातोली श्रेणी वगैरह में हम बात करते हैं या अलग अलग जगहों पर लोहे के निक्षेप वगैरह आपका नैनीताल, पौड़ी, टिहरी, अल्मोड़ा और चमोली वगैरह कुछ क्षेत्र में मिल जाते हैं। अगला आता है क्वेश्चन नंबर आपका ट्वेंटी है कि निम्नलिखित में से कौन से क्षेत्र तांबा भंडार के लिए प्रसिद्ध है या प्रयुक्त है। तो तांबा के लिए आपका सभी आ जाएगा, भागीरथी घाटी भी आ जाएगा, धनपुर डोबरी हो जाएगा आपका पौड़ी में, और थैली पाटन हो जाएगा बागेश्वर में, ठीक है। साथ साथ में अगर हम बात करेंगे तांबे के लिए तो तांबे के लिए हमने आपका जो नागनाथ पोखरी क्षेत्र मिल जाएगा, मोहनखाल क्षेत्र मिल जाएगा आपका चमोली में, ठीक है। साथ साथ में अगर हम बात करेंगे तो एक फलमती पहाड़ी आती है, फलमती पहाड़ी जो कि झिरोली गांव में आपके पास मिल जाती है। और वैसे इसको हम अभी देख चुके हैं कि भाई अगर झिरोली थैली पाटन एक साथ आएगा तो तांबे के लिए, और झिरोली चंडाक अगर आता है तो मैग्नेसाइट के लिए आपको मिल जाता है। ट्वेंटी वन हमारे पास है अल्मोड़ा जिले के खीराकोट में खनन विरोधी आंदोलन। देखो खीराकोट में आपका नाइनटीन सेवेंटी एट में ये आंदोलन हुआ था। अभी हाल ही के पेपर में ये प्रश्न बन चुका है कि इसका नेतृत्व किसने किया था, तो वहाँ पर ऑप्शन में केवल राधा भट्ट था, लेकिन ध्यान रखना राधा भट्ट और मालती देवी दोनों के द्वारा इसका नेतृत्व यहाँ पर किया गया था, ठीक है। और यहाँ पर फिर आपका क्या है कि उन्नीस सौ बयासी में फिर इस कंपनी के जो आपका खनन संबंधी यहाँ पर लाइसेंस वगैरह था उसको रद्द कर दिया जाता है। इन दोनों के आ, मतलब इन दोनों के नेतृत्व में जो आप लोगों ने, स्थानीय लोगों ने यहाँ पर क्या किया, इसका विरोध किया है, ठीक है। तो ये आपका आ चुका क्वेश्चन है। ट्वेंटी टू है कि राज्य की खनन नीति के संबंध, देखो पहली खनन नीति चार अप्रैल दो हज़ार एक को बिल्कुल सही है, नई खनन नीति इकतीस मई दो हज़ार तेईस को, और इसी को उप खनिज नियमावली वगैरह के नाम से भी जाना जाता है। तो ऑप्शन थर्ड यहाँ पर गलत हो जाता है, बाकी सेकंड थर्ड एक ही चीज़ है। वन क्षेत्र में खनन कार्य उत्तराखंड वन विकास निगम के द्वारा किया जाता है। इससे पहले हमारे पास आपका एक 2021 में, अप्रैल 2021 में नई खनिज नीति या नई खनन नीति आपके पास यहाँ पर आ जाती है, जिसको कि हाईकोर्ट ने फिर क्या कर दिया था, इस पर 2022 में रोक लगा दी थी। फिर दो में पुनः नए सिरे से यहाँ पर इस नीति को लागू कर दिया गया या आगे बनाया गया, ठीक है। चलेंगे नेक्स्ट, अगला आपका 23 आप जाएगा कि वन स्टेट वन रॉयल्टी कब लागू की गई। तो ये खनिज या खनन वगैरह से संबंधित आपका वन स्टेट वन रॉयल्टी योजना 2023 में या ये नीति आपका आ जाती है। अगला चलते हैं क्वेश्चन नंबर आपका 24 मिलता है कि निम्नलिखित में से किन नदियों में खनन की पर्यावरणीय मंजूरी मिली है। तो पर्यावरण मंत्रालय ने यहाँ पर एक डेट भी ध्यान रखना आपके पास आ जाएगा क्या, 23 फरवरी 2023 को राज्य की चार नदियों में खनन की मंजूरी दी है। उनमें से आपका गोला हो जाएगा, कोसी हो जाएगा, दाब का, इनमें से आंसर तो आपके पास यहाँ पर सभी मिल जाएगा। साथ साथ में शारदा नदी भी इसमें आपका शामिल वगैरह मिल जाती है। दूसरा, नदियों से जो खनन वगैरह किया जाता है, नदियों से खनन करने की जो प्रक्रिया है उसको यहाँ पर एक शब्द में राज्य में चुगान नाम से भी जाना जाता है, इसको भी ध्यान रखेंगे भाई। अगला चलते हैं और आज का अभी लास्ट क्वेश्चन है, ज़्यादा इसमें बन नहीं पाए क्वेश्चन, कि 96 किलोमीटर लंबा तांबा उत्पादन क्षेत्र धनपुर डोबरी किस जनपद में स्थित है। तो ये जो धनपुर डोबरी क्षेत्र आपके पास मिल जाएगा ना, ये आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट पौड़ी में धनपुर डोबरी क्षेत्र मिल जाता है, जो आपका तांबा के लिए प्रसिद्ध क्षेत्र मिलता है, ठीक है। चलिए तो अगला चलेंगे, ये फिलहाल इस पेपर में जो आपका सेशन में क्वेश्चन थे उनकी बात करी, और अब हम बात करेंगे हनकिया के बारे में। हंकिया इसको कहीं पर आपका कहा जाता है, हनकिया हो जाएगा या हंकिया करके, ठीक है, हा के ऊपर बिंदी इस तरीके से हंकिया। तो ये जो वर्ग था, ये वर्ग क्या करता था, मिट्टी के बर्तन बनाने का काम करता था, ठीक है। मिट्टी के बर्तन हो गया या फिर आपका मिट्टी के जो देवी देवताओं की मूर्तियां वगैरह हो गई, उनका निर्माण करता है, और इन मूर्तियों को जो है आपका डिकारे या डिकरा कहा जाता है राज्य में। दूसरा, अभी हाल ही में पेपर में आया ना, तो पेपर में डेकारस आ गया था, डेकारस इस तरीके से, तो वो अंग्रेजी के हिसाब से डेकार्स वगैरह आ गया था, तो उसको यहाँ पर डिकारा कहा जाता है। और आज का क्वेश्चन हमारे पास पराज शब्द है, तो उसके बारे में ज़रूर आप लोग कमेंट करेंगे, मुझे उम्मीद है। और वीडियो को लाइक भी करते रहें भाई, जो भी आपका थोड़ा बहुत रिवीजन वगैरह हो जाएगा इन चीज़ों का, है ना, चलते चलते कभी आ, बस खोल के देख लो वीडियो को, थोड़ा सा ये लगे कि सुन सुन के ना चीज़ें याद हो जाती हैं, ठीक है। बाकी देखो बुक्स तो सभी के पास हैं यार, लेकिन वो बुक्स खुलती कितनी है, ये चीज़ें वहाँ पर ज़्यादा मायने रखती हैं, ठीक है। अगर हम देखें तो किताबें तो सब भी पढ़ रहे हैं ना, और एक ट्रेंड हो चुका है धीरे धीरे अब कि आ, बस बैग थाम के लोग सब लाइब्रेरी कोचिंग वगैरह के चक्कर काटे जा रहे हैं। तो देखो कुछ अलग करना होगा, कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट मारना होगा, तब जाके आपको सक्सेस मिलेगी और जल्दी मिलेगी, ठीक है। बाकी अगर उसी पे चलोगे, चलो यार हो जाएगा हो जाएगा के चक्कर में, तो थोड़ा सा समय लग जाता है। खासतौर पर अगर हम उत्तराखंड के हिसाब से देखें तो एक तो यहाँ पर वैकेंसीज आती ही नहीं है, बड़ी मुसीबत से कुछ वैकेंसीज आ गई, कुछ मौके मिल जाते हैं तो कभी पेपर रद्द वगैरह। तो इन चीज़ों से बचने के लिए देखो हम एक ही चीज़ कर सकते हैं कि भाई तीन चार महीने, ज़्यादा भी समय नहीं होता। देखो अगर आपने सब्जेक्ट पढ़ लिए हैं एक बार तो आपको ज़्यादा समय नहीं, आपको तीन या चार महीने आप अच्छे से रिविजन कर लीजिए चीज़ों का, तो वहाँ पर आप सिलेक्शन पा जाते हो। लेकिन हाँ, समर्पण के साथ, त्याग के साथ, ऐसा नहीं कि दोस्त बोल रहे हैं चलो जी घूमने, तो घूमने भी जा रहे हैं कहीं नदी में, आजकल नदी नालों में नहाने चले जा रहे हैं, ठीक है, अपना सब चीज़ें होती हैं, लेकिन त्याग करना बहुत बड़ी चीज़ होती है। और सबसे पहले अगर त्याग है तो सब चीज़ें आपका हो जाती हैं, सफलता सबसे पहले त्याग मांगती है, ठीक है। तो मिलेंगे आपको फिर अगले किसी सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।